Hello friends, welcome to civil engineer C O seven YouTube channel. Friends, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ what is 1.54 in concrete calculation. यानी कि जब भी हम concrete calculation करते हैं तो वहाँ पास वेट volume को ड्राई में कन्वर्ट करने के लिए 1.54 से हम क्यों मल्टीप्लाई करते हैं, इस बारे में इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल पर नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दियो और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, जिससे कि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, आता अपने मैं टॉपिक की और 1.54 In Concrete calculation. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक ये क्यूब का एग्जांपल ले लिया है, जिसमें कि मैं आपको बताऊंगा कि 1.54 से हम क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं concrete calculation के लिए। तो क्यूब डायमेंशन फर्स्ट आप देख लिए, length one metre, breadth one metre और हाइट वन मीटर। यानी कि एक ये जो मैंने ये क्यूब लिया है, इसकी ये लेंथ कितनी है, वन मीटर है, हाइट इसकी कितनी वन मीटर है और इसकी ब्रेथ वन मीटर है। तो इसका volume कितना हो जाएगा, one into one into one equal to one metre cube. ठीक है, इसका ये क्या हो गया, volume हो गया। ये जो हम concrete कैलकुलेट करेंगे वन एम क्यूब के लिए, ठीक है, ये पहला क्या हमारा आया है, वेट volume आया है। ठीक है, इसको हमें ड्राई में कन्वर्ट करना होगा, यानी कि वेट volume को ड्राई में कन्वर्ट जब हम करते हैं तो उसमें 54% की क्या बढ़ोतरी हो जाती है, यानी कि ड्राई का जो volume होता है वो 54% ज़्यादा होता है। ठीक है, इसके वेट volume से। ठीक है, और ये क्यों ज़्यादा होता है तो ये भी मैं आपको बता दूं। जब हमारी aggregate क्या होती है, ड्राई होती है, ठीक है, उसमें किसी भी तरीके की न सैंड ना क्या हमारी cement मिक्स नहीं होती है, तो उसमें क्या होता है, एयर वाइट्स होते हैं काफ़ी ज़्यादा। ठीक है, उससे उसका क्या होता है, volume ज़्यादा हो जाता है। ठीक है, इसी तरह जो हमारा सैंड होता है उसमें भी एयर वाइट्स होते हैं, उसके से उसका भी volume थोड़ा ज़्यादा होता है। तो जब इन सारी चीज़ों को जब यानी कि cement, सैंड, aggregate और वाटर को जब मिक्स करते हैं तो कोई भी एयर वाइट्स नहीं रहता है। ठीक है, जिसकी वजह से वेट का जो volume होता है वो हमारा कम होता है। ठीक है, तो अब आपको फ्रेंड्स ये समझ में आ गया होगा कि हम 54% यानी कि 1.54 से हम क्यों मल्टीप्लाई करते हैं। तब इसका फॉर्मूला देख लिए हमारा कैसे आ रहा है, dry volume equal to wet volume, यानी कि ड्राई निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, वेट volume जो ये हमारा आया वन एम क्यूब, ठीक है, उसमें plus 54% of wet volume, यानी कि 54% इसमें हम प्लस और कर देंगे वेट volume का। ठीक है, 54% की यानी क्या हो जाती है, बढ़ोतरी हो जाती है। ठीक है, ड्राई में जब हम कन्वर्ट करते हैं तो one plus fifty four upon one hundred into one, ठीक है, 54% हमारा इस तरह निकलेगा। ठीक है, ये आपको मालूम होगा कैसे हम निकालते हैं। तो बस अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा क्या, इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा कितना, 0.54। ठीक है, अब इन दोनों को प्लस कर देंगे तो 1.54, ठीक है, जिसे वन एम क्यूब हम कह सकते हैं, यानी कि one M cube wet volume जो हमारा है वो कन्वर्ट होने के बाद ड्राई में क्या हो जाएगा, 1.54 मीटर क्यूब। तो फ्रेंड्स ये आपको समझ में आ गया होगा कि वेट volume को जब हम कन्वर्ट कर रहे हैं तो जो वेट volume है उसका 54% क्या बढ़ोतरी हो जा रही है। ठीक है, उतनी उसमें इंक्रीज हो जाता है volume.
तो ड्राई में क्या होता है 1.54 से हमें मल्टीप्लाई करना होगा वेट वैल्यू में, तब हमारा रियल आंसर आएगा। यानी कि to convert one M cube concrete from wet to dry volume 1.54, यानी कि वन एम क्यूब concrete को वेट से ड्राई में कन्वर्ट करने के लिए हमें volume 1.54 से हमें मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है। टू कन्वर्ट एन, यानी कि कोई भी हो, जैसे दो हो, तीन हो, चार एम क्यूब हो, पाँच एम क्यूब हो, ठीक है, concrete from wet to dry volume तो 1.54 point five four into N, यानी कि जितनी आपकी concrete होगी, जैसे मान लीजिए 2.5 ढाई एम क्यूब हो या जितनी भी एम क्यूब हमारी concrete हो, उससे इसमें हम मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो हमारा वेट यानी जो भी रहेगी वो हमारी ड्राई निकल कर आ जाएगी, ठीक है। ड्राई निकालने का ये हमारा तरीका है। तो आई होप फ्रेंड्स आपको अब समझ में आ गया होगा कि हम 1.54 से हम क्यों वेट से ड्राई कन्वर्ट करते समय हम क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं और ये हमारा 1.54 कहाँ से आ रहा है। और इसके ऊपर एक अलग से भी हमने वीडियो बनाई हुई है, वो भी चाहे तो आप जाके देख सकते हो, उसमें और भी ज़्यादा डिटेल पे बताया गया है कि हम 1.54 से हम क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और हमें comment करके ज़रूर बताएं ये वीडियो आपको कैसी लगी है और इस वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। Thanks for watching.